कि बात करेंगे बाद में फिलहां तो हलका सा मिस्ट फील्ड और चार रन पहली बाउंडरी इंसाइड आउट केलने की कोशिश है गैप ढूंड लिया है इस बार एक और बाउंडरी स्मिर्थी मांदरा के नाम उसी के लिए गई है गैप ढूंड लिया है चार रन और एक अच्छा ओवर भारत के लिए स्कोर सत्रह बिना नुक्सान भारत का दो ओवर के बाद डाली मिडल स्टम्प लाइन पर खाम्याजा बुगता पड़ेगा वांग और बारी के नारा और बहुत भागिशा रही स्मिर्थी मांदरा के लिए है लेकिन स्कोर बोर्ड पर दिखेंगे आपको चार रन भारत के नाम जाइए गेंद लेकर आई है यह तो बहुत ही बढ़िया शॉट एक्सपेक्ट कर रही थी किस लेंथ में वो बॉल डालेगे पहले से प्रिपेर थी सिर्फ सिर्फ 38 गज को क्लियर करना था बट यहां पे कनेक्शन बढ़िया तो छे रन इंफिल्ड को टपा दिया है चार और हवाई रुख अपनाया है और दूरी भी मिल गई है गरारा शॉट स्मृती मंदाना के बल्ले से एक और सिक्स यह इसी शॉट के साथ स्मृती मंदाना पहली नंबर पर आ चुकी है गेम्स के हाइस रन गेटर में है CAP चतूरा शॉट यह चतूराइ भारा शॉट रहिभारा शॉट है कि ओ लेकीन स्मृति मंदान्य ने कहा आज दिन मेरा है अर्चप की पारी स्मृती मंदाना के wednesday ड्uldade पावर प्ले के अंदर छटे ओवर के अंदर अंदर अड़ चतक पूरा कर लिया इन्होंने बहुती बड़िया बैटिंग प्रदर्शन यहां पे समीती मंदाना के द्वार ओ चार ओर ओ ओ हवाई रुख अपनाया है और दूरी भी मिली है शॉट में अब दिखे खास बात ये की विद्ध टर्ण के लावा शॉट ओधा पढ़िया शॉट यह उचल जज नहीं कर पाई है और यह पहली सफलता इंग्लेंड को शेफाली वर्मा मिस्टाइं की स्टोप काफी जबर्दस साजदारी निभा रही थी शिफाली और सुटी एक साथ लेकिन कहीं न कहीं शाय स्कोरिंग रेट का दबाव पढ़ गया शिफाली के कंधों पर क्यूंकि 15 रन मारे थे उन्होंने शेफाली आउट होती हुई 15 पर 76 पर एक यह एक बार फिर लेके निजबार आसान सा कैश इंप्रोवाइज करने की कोशिश यह बहुत बड़ा जटका इंडिया की लिग जी बिल्कुल बहुत ही एहम विकेट है ये इंग्लेंड के लिए लेकिन स्मृती मांधना के इरादे आप देख सकते थे वो शॉर्ट फाइन लेक को क्लियर करना चाहा रही थी पकड़ नहीं मिली संपर्क सही नहीं हुआ इसी वांग के लिए आसान सा कैश जबरदस पारी होती है खतम 61 पर 77 पर दो यह बहुत ही अच्छा स्क्वार ड्राइब लाजवाब जैमाय माय रोडरीक्स का बहुत ही अच्छा श्टोक मारा है लॉंगान के विशा में इस बाद स्वीप शॉट के चलते पाउंडरी मिलेगी यह हुई ना पाथ बामिंगम में मारा लंडन में लैंड की बॉल यह पहली गेंद और उसको बाउंडरी लैंड के बहुत ज़्यादा बाहर बहुत सई टाइमिंग ताकत भी है पावर हिटर है हर्मन पीट को और वही करना चाह रही हवाँ में है बॉल अच्छी कैश दीव स्कुरे लेग पर तमाल की फील्डिंग इस मूड में हर्मन प्रीट को नजर आई दीए देखें आप भागते वाई बाउनरी लाइन से फुल लेंक डाइव लगाई इन फ्रंट एक सो छे पर तीन हर्मन प्रीट को और आउट हुए बीस बनाकर सही शॉट सिलेक्शन करनी होगी जैसा कि यहां पर जैमी ने किया मज़ा आ गया कि यहां पर चार रन मिल जाएंगे चतुराई भरा शॉट है दीप्ती शर्मा का एक बार फिर एक बार फिर लेकिन यह तो चार है ही नहीं पहुंच सकती थी वहां पर डंक ली बॉल तक सोफी एकल्स्टिन उसी के लिए गई है दीप्ती शर्मा पर कैच शूट गया बाल बाल बच गई कैंप के द्वारा एक मिस्ट ऑपर्चुनिटी पर फिर स्लोर वाल थी लेकिन इंफील्ड के उपर से खेला हुआ शाट चार रनों के लिए जैमीमा रोड्रिक्स जमीमा बहरी किनारा और ये चार रन और मिल जाएंगे उस दिशा में नहीं जहां चाहती थी एक और स्लोर बाल लेकिन इस बार फुल टॉस है और चार रन मिलेंगे जैमीमा को अच्छा शॉट है इंसाइड आउट जैमीमा रोड्रिक्स का और चार रन और कर लेंगी वो अपने नाम एक सो पचास का अंकड़ा पार कर लिया भारतिय टीम ने पर वो साज़दारी टूट सकती है यहां पर टूट जाएगी कि थोड़ा सा अतिरिक उचाल जो था उसकी वज़े से टॉप एज लगा और 22 रन बनाकर दीप्ती शर्मा आउट 169 पर चार भारत दो रन की तलाश होगी एक तो मिलेगा क्या दूसरे के लिए वापसी करेंगे जियां बिल्कुल क्या पहुच गई है पूजा वस्तरकर अचलिये बिना कोई रन बनाए पूजा वस्तरकर वापस पविलियन लोटती हुई स्लोर बॉल आउटसाइड ओफ थी और यहां पे चार रन मिल जाएंगे भारत को एक बैतरीन पारी जमीमा रोड्रिक्स के द्वारा कैथरिन ब्रंट निराश पर याद रखिए यह जो 44 रन जमीमा ने बनाए हैं केवल 31 गेंदों में एक रिकावरी करवा दी है भारती टीम को याने इस सेमी फाइनल के अंदर होस्ट्स इंग्लेंड के सामने लक्ष एक सो पैंसट रनों का रखा है भारत ने पहली डिलिवरी एक फुल टॉसर चार रन मिल जाएंगे अच्छी शुरुआत इंग्लेंड के लिए बड़ा शॉट वन बाउंस फूर डंकली ने अपनी ताकत का मुझारा दिखाया फुल डिलिवरी लेकिन बिल्कुल सीधी गई है अमपायर के पीछे से रेज जीते की बॉल हर्मन प्रीट कौर से फुल टॉस और खामियाजा भुकत ना पड़ेगा तोफे के तौर पर चार रन बढ़ी अपील यहापर क्या सोफिया डंकली आउट हो जाएंगी जी बिल्कुल इसी की दरकार थी दीप्ती ने उस दरकार की पुकार को पूरा किया है यह बढ़िया बॉलिंग यहापर अक्रोस तर लाइन ना खेलने गई थी वो स्वीप शॉट इतना अच्छा खेलती न इस रन पे इंग्लिश अटाइस अटाइस पेग शॉट इसी बीच भैतरीन तरीके से जाब धूंडा इस बार लेग साइड गई डानी वायट नजाकत के साथ खेला है वायट ने अवामे गें थी लेकिन रादा यादव तक नहीं पहुँच भाई वान बाउस लेकिन बिक्सप यहाँ पर कैप्सिवार वायट इपीच रनाओ का मौका क्या किसमत भारत का साथ देगी विए भारत को सेलिब्रेट करने का मौका मिल गया है तरसट पर्दो यह बहुत एहम सफलता है स्नेहराना के द्वारा खराब शॉट डैनी वाइट का और एक बहुमूल्य विक्ट मिल गई है और स्टम्प से बाहर की गेंट को पाइन लेक पर खेलनी की कोशिश और बैट और पैट से लगके ऑफ स्टम्प को हिजा दी और बड़ी सफलता इंडिया के लिए एक्यासी पर तीन इंग्लंड वेट पैंटिस बना कर आउट गाप में नैच से वा किना में को चौका गाच पक्ड़ा जाना चाहिए था अगर बाउंडरी राइडर होता लॉंग आफ पे लेकिन चार रॉन और एक जगा बनाई ड्राइड किया चार रॉन मिलेंगे जीहां इस बार पिछ तक पहुंची बॉल के रादा यादव क्या देने का मिल गई है विकेट जग गई है उमीद भारत के लिए इस समय पर इतना बड़ा विकेट चटकाना बहुत ही महत्वपूर्ण पढ़िया फिल्डिंग यहां पे रादा यादव क्विक है अच्छी पिक अप और ट्रो किया था इजी रॉन आउट एमी जोन ने बड़िया इनिंग्स के लाए 31 पे जाना पड़ेगा इंग्लेंड 135 फिफोर गई बड़े शॉट के लिए नाच सिवर और मिल गया उनको नतीज़ा पलक जपकते ही छे रण मिल गए इस बार फिर से फुल दिलिवरी क्या दो रण भागेंगी की एक दो रण के लिए गई है तानिया भाटिया मामजूद दिवर को आउट कर सकती है दीप्ती को तो लगता है आउट है थर्ड अम्पायर की ओर जाना पड़ेगा यह थे पार्टिया फैंस की शोर सुनिये एक तालिस रण बनाय है उन्होंने इंग्लंड का स्कॉर एक सो एक यावन पर पांच फुल टॉस एक बार फिर से पर मिड ओफ पर विकेट कैथरीन ब्रंट भी चली गई है वापिस पूरी भारत को अभी स्ने राना से स्ने हो रहा है फुल टॉस पर कैथरीन ब्रंट ने अपनी ताकत दिखाने की कोशिश की टाइमिंग सही नहीं और हर्मन पीद को और करेंगी सेलिब्रेट क्यों नहीं लेकिन यहाँ पर कैथरीन ब्रंट को शूनिय पर आउट करने के बाद मेजबान शाहिद बाहर हो जाएंगे काउनवेल गेम से मार क्या सकते है पॉल को उस पर बहुत कश निर्भर है फुल टॉस एक बार फिर से इसने इराना द्वारा लेकिन एक और विकेट मिल सकती थी आसान से कैच को ड्रॉप किया है हर्ली इंदियोल ने समझ लीजिए क्या है समी करन इस मैच का समझ लीजिए कि भारत सेलिब्रेट होने के लिए तैयार हो रही है कुछ बलों के लिए समय थमसा गया था लेकिन अब पूरा भारत खुशी से जूँ उठेगा इस भारतिय महिला क्रिकेट टीम ने ये सुनिश्चित कर दिया है कि कम से कम एक रजग पदक भारत की हो रहाएगा सुर्किया भटोरी है इस भारतिय टीम ने चार रंज से जीत हासल की बीच में ऐसा लग रहा था कि डैनी वायट और सिवर की वज़े से कुछ ना कुछ कर जाएगी इंगलेंड लेकिन अंत में भारतिय टीम डटी रही टिकी रही